फिए जाता है एक घर की यहां, और उस घर में एक लडकी को दिखाया जाता है, जो की लिको होती है। और जो लीको होती है वो टीवी देख रही होती है और जब लीको टीवी देख रही होती है तभी वहाँ पे लिउस आ जाती है अपने एश की और आपको इसके बारे में पता है कि ये कौन है और कहां से है और फिर अपनी लीको की मॉम कहती है अरे लीको ये है ट्रेनर एश जो ट्योंस यह दोॉज मशन करेंड नहीं में निकल गया हूंगी और फिर रीको कहती है देखना मॉम मैं भी एक महान ट्रेनर बन के रहूंगी और मैं भी इनसे मिल कर रहूंगी और इनसे एक बैटल भी करूंगी और फिर लीको की मॉम कहती है हाँ बेटा तुम कर लेना बैटल और फिर लीको की मॉम कहती है लीको तुम को याद है कि तुम दस साल की हो चुकी हो अब और तुम अब ट्रेनर भी बन सकती हो और तुम पोकेमोन चूस भी कर सकती हो और अपनी जरनी में भी जा सकती हो और फिर अपनी लीको कहती है हाँ माम आपने सही का मैंको पोकेमोन मास्टर बनने के सफर में निकलना ही होगा और फिर लीको की मॉम कहती है हाँ चले जाना लेकिन अभी खाना तो खाले और फिर उसके बाग चली जाना और फिर लीको की मॉम चली जाती है कीचेन में खाना खुलाने के लिए और लीको टेबल में बैटे बैटे सूसती है कि में को कौन कौन से पोकीमोन चूस के निको मिलेंगे और तभी लीको की मम खाँ जाती है खाना लेको है और लीको खाना खाना इस्टार्ट कर देती है तभी खाना खाते वक्त अपनी लीको पूसती है मम से मॉम वैसे मैं कहां पे ही पोकीमोन चूश के निगले जाऊंगी फिरली को की मॉम बोलती है तुमको जाना होगा टेलेटर्म की एक पोकी लैब और जो कि तुमको असानी से मिल जाएगी क्योंकि पूरे पाली अरीजन में किवर एक ही पोकी लैब है और फिर लीको अपना खाना खतम कर देती है और फिर लीको खाना खाने के बाद चल देती है तैयार होके अपने नए सफर की हो तो कि वहीं से उसकी सुदूआत होने वाली है पोकीमान चूपनी की और जैसे लीको बाहर जाने ही लगती है वैसे ही लीको की मौम आ जाती है और अपने लीको को रोगती है और कहती है दो मिनट वेट करो लीको और फिर लीको की मौम आती है और साथ ही साथ एक लोकेट लाती है और उस लोकेट को लाते ही पहना देती है अपनी लीको को और फिर बोलती है लीगो ये एक नॉर्मल लॉकेट नहीं है और फिर अपनी लीगो कहती है मॉम तब फिर ये लॉकेट है क्या किस चीज के है और इसमें क्या चीज है और फिर लीगो की मॉम कहती है ये एक मिस्ट्रीलियस चीज है और साथ ही साथ इसमें तुम्हारे डैट की यादे और तुम इसको कभी भी खोने मत देना तुम यापSet इसको पहने रहना के ऑपने वाकीमाँ आपकि बातों का पालन करों के और फिर अपनी बिन पिर दिखाया जाता है अपने सफर में अपनी मौम को बाई बै करो मैं लेट हो रहा हूँ पोक्य लैब में में भो पहले ही बुलाया गया था और मैं बहुट ज़्यादा ही लेट होने वालो हूँ प्लिस जल्डी कर ये मॉम जल्दी और फिर रॉय अपने कमरे में जाता है कुछ समाल देने तब ही उसको एक मिस्टिरियस बॉक्स दिखाई देता है उसको अपने कमरे में और फिर रॉय उस मिस्टिरियस बॉक्स नीचे ले आता है और कहता है मॉम ये मिस्टिरियस बॉक्स क तो प्रोड़ कहता है नहीं मॉम मैं इसको नहीं वेक सकता है इसमें कुछ अच्छी चीजे भी हो सकती है थोटा सा तो हई है मैं अपने बैग में डाल लेता हूं अपने सफर में काम आए और फिर अपना रॉय की मॉम के दिये ओके कोई ना और तुम मेरे को कॉल करते रहना औ सबसे पहले तूम पोकी लेप में चले जाना जल्डे से जाओ कि तुम बहुत जगाना घी ओर और तभी अपने ब्यूस्ते निकल जाता है पोकी आखी और हो और दो अबसमें घढ जाते हैं नहीं देख पाते हैं एक दूसरे को और दोनों लोग गिर जाते हैं और फिर अपनी लीको कहती है अरे लड़के तुमको दिखाई नहीं देता कि मैं यहां पे हूँ और फिर अपना रॉय कहता है अच्छा में को कैसे दिखाई देगा तुम इतने तेज जो आ रही थी तोरते और फिर लीको कहती है अच्छा कोई बात नहीं अब में कुछ जाने दू बाई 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 और फिर लीको अपनी चल देती है पोकी लैब के अंदर और तभी अपना रॉय कहता है अरे रुक रुको तुम कहां जा रही हो और तभी अपनी लीको कहती है मैं तो पोकी लैब म बनना चाहती हूं और फिर तभी अपनी लीकों कहते है हाँ वोई संतु कौनों और फिर अपना रोय कहता है। पहलते हैं। युख लोग झांधे कि अपने प्रफेसर से मिलोग शुकर देते और फिर प्रोफेसर कहते हैं, अरे तुम इतना जल्ददाजी के वर रहे हो, टेंशन मदलो, तुम लोग आ गया होना, अब कोई लेट नहीं होगा, मैं तुमको पोकेमोन दे दूंगा, और फिर प्रोफेसर कहते हैं, आओ बच्चो दोनों लोग मेरे साथ आओ, और फिर प्र उप्रोफेसर काएं, और फिर अपनी लीको कहती है, मैं बहुत ज़ाधा एक्साइटी दूंग, कौन समे को को पोकेमोन मिलेगा, अब में को देखना है, और फिर अपना रॉय कहता है, अरे लीकों टेंशन मदलो, देखते हैं, कौन सम मिलता है, मैं तो तुमको हाराने वाल तुम मेरे से बैटल करोगी न और फिर अपनी लीकों कहती है मैंने तो कोई अभी तक बैटल लड़ा भी नहीं है कोई ना लड़ेंगे बैटल मजा आएगा पहले मेरे वो मेरे पोकीमॉन तो मिल जाए और प्रोफिसर आते हैं और अपने साथ तीन बॉल भी लाते हैं और फि और फिर अपनी लीकों और रॉय कहते हैं हाँ प्रोफिसर और फिर प्रोफिसर तीनों पोकीमॉन को बाहर निकालते हैं और जैसे ही तीनों पोकीमॉन बाहर आ जाते हैं वैसे ही अपनी लीकों बहुत ज़्यादा है और अपना रॉय भी और फिर तभी अपना प्रोफिसर स सुनो तिम दोनों पहला यह जो पोकेमोन है ग्रीन कलरता है यह है स्प्रेगिटी जो की ऋडो जो भी ग्राश टाइप पोकेमोन है और चलो अब मैं तुम लोग को दूसरे पोकेमोन के बारे में बताता हूं दूसरा है फाय टाइप है जिसका नाम है फ्यूको को और बाकी टाइब जिसका नाम है क्वैक्ट सुली और यह वाटर टाइब के मूब आराम से कर लेता है तो बताओ लिगो और रोय कैसा लगा तुम लोग को यह पोकेमॉन और बताओ तुम लोग को कौन से पोकेमॉन चूज करने और फिर लिगो सोचने लगती है अपने मन के अंदर और मैंने ग्राश्टाइब के साथ बहुत ज़्यादा खेला हुआ है और मैं ग्राश्टाइब के बार में अच्छे तरीके से जानती हूं और फिर प्रोफेसर कहता है रोय तुम कोई से पोकेमॉन चूज करो तुम दोनों का पोकेमॉन ते रहा तुम लोग अपने पोकेमॉन अब तुम लोग जा सकते हूं और फिर प्रोफेसर कहता है बेस्ट ऑफ लग बच्चों और फिर लीगो और रॉय बाइब कहे आपके चलते हैं और फिर दोनों लोग पहुंच जाते हैं और तो तभी अपनी लिगो पहती है मैं तयार हूं अपना फर्स्ट बेटर लगने के लिए तो चलो इस्टार्ट करते हैं तो बस दोस्तों वीडियो पसंदे तो वीडियो लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर द कर दोड़ा माट.